प्यारे बच्चों, नमस्कार। हिंदी की क्लास में आपका स्वागत है। जैसा कि आपको पता है कि बेटा हमने ओ मात्रा के बारे में सीख लिया है और भाषा माधुरी किताब में से उससे संबंधित सारा कार्य भी पूरा कर लिया है। आज हम इसी मात्रा से संबंधित अपनी किताब भाषा अभ्यास में से कुछ कार्य करेंगे। तो आप अपनी भाषा अभ्यास की किताब पेज नंबर इकतालीस पर खोलेंगे।
हाँ जी बेटा, ये है भाषा अभ्यास की किताब पर पेज नंबर इकतालीस। सबसे पहले आप इस पेज के ऊपर आज की डेट लिख लेंगे। हेडिंग पढ़िए बेटा, नाम क्या है इसका? होली का दिन। ये पाठ बेटा हम अपनी भाषा माधुरी किताब पर पढ़ चुके हैं। आज हम इसका अभ्यास कार्य करेंगे। देखिए, सबसे पहले हेडिंग है आपका, चित्र देखकर वाक्य पूरा कीजिए। यहाँ पर बेटा आपको इस पेज में कुछ चित्र दिए गए हैं और उनके नीचे दिए गए हैं आपको वाक्य जो कि अधूरे हैं। आपने चित्र को देखकर उस वाक्य को पूरा करना है, लेकिन आप लिखने से पहले बेटा हर एक सेंटेंस को, हर एक वाक्य को पहले अच्छे से आप रीड करेंगे, फिर आपने चित्र देखकर उस चित्र का नाम आपने वाक्य में भरना है। तो हम चलिए शुरू करते हैं। देखिए, सबसे पहले चित्र देखिए, किस चीज का चित्र है बेटा ये? तोता। ओके, अब आपने वाक्य को रीड करना है। डैश अमरूद अमरूद खाता खाता है। डैश अमरूद खाता है। कौन खाता है अमरूद बेटा? तोता। तो यहाँ पे आप क्या लिख देंगे? तो ता। त को देखिए कौन सी मात्रा, ओ की मात्रा, उसके बाद त को आ, तोता। ओके, ये आपने खुद से भरना है। नेक्स्ट देखिए, दवाई, दवाई की डैश ऊपर रखी है। दवाई की डैश ऊपर रखी है। देखिए बेटा, दवाई की क्या रखी है, ये क्या चीज है? ये चित्र है बोतल का। तो आप यहाँ पर क्या लिखेंगे? बो त ल, बोतल। ओके, आगे देखिए, डैश मेज, मेज पर रखी है। डैश मेज पर रखी है। क्या रखी है मेज पर बेटा? टोकरी। तो आप यहाँ पर क्या लिखेंगे? टो क री। ओके, टोकरी। आगे देखिए, डैश पहनकर बाहर, बाहर जा। डैश पहनकर बाहर जा। क्या पहनकर बाहर जा बेटा? देखिए इस आदमी ने क्या पहना हुआ है, इसने पहना हुआ है कोट। तो आप यहाँ पर क्या लिख देंगे? क, क को ओ की मात्रा, ट, कोट। आगे देखिए, नीलम डैश बजाती, बजाती है। नीलम डैश बजाती है। देखिए चित्र में बेटा, ये लड़की नीलम है, को क्या बजा रही है ये? ढोलक। तो कैसे लिखेंगे? ढ को ओ की मात्रा, ल क, ढोलक। आगे देखिए, यह डैश है। अब आपने पहचाना ये किसका चित्र है बेटा, क्या चीज है ये? ये एक पक्षी है। कौन सा पक्षी है ये? ये है मोर। तो क्या लिख देंगे हम यहाँ पर? म, म को ओ की मात्रा, र, मोर। यह मोर है। नेक्स्ट देखिए, डैश गाजर खाता है, डैश गाजर खाता है। देखिए कौन है ये, कौन है जो गाजर खाता है बेटा? ये है खरगोश। तो हम कैसे लिखेंगे? ख, र, गो, ग को ओ की मात्रा, उसके बाद श शलगम वाला खरगोश, ओके। डैश घास खाता है। कौन खाता है बेटा घास? चित्र किसका है ये? ये है घोड़ा। तो यहाँ पर हम क्या लिखेंगे? घ को ओ, ड़ को आ, घोड़ा। ओके बेटा, ये था आपका बेटा पेज नंबर इकतालीस। जैसे मैंने आपको रीडिंग करके दिखाई है, इसी तरह बेटा आपने पहले वाक्य की रीडिंग करनी है अच्छे से, फिर आपने चित्र का नाम लिखना है वहां पर, ठीक है। आपकी रीडिंग बहुत जरूरी है पहला बेटा, जो भी आप काम करते हो उसमें पहले आप रीडिंग किया करो। अब हम देखते हैं बेटा इसका अगला पेज। नेक्स्ट पेज देखिए बेटा, दिए गए अनुच्छेद को ध्यान से पढ़िए। यहाँ पर बेटा आपको एक अनुच्छेद दिया गया है, कुछ लाइनें लिखी गई हैं, आपने इसको ध्यान से पढ़ना है और आपने बेटा मुझे इन सभी लाइनों की रीडिंग करते हुए वीडियो बनाकर भेजनी है। सभी बच्चों की इस लाइनों की वीडियो मेरे पास आनी चाहिए व्हाट्सएप के ऊपर, ओके। अच्छे से आप इसकी रीडिंग करेंगे और इसकी वीडियो बनाकर मुझे व्हाट्सएप के ऊपर सेंड करेंगे। अब देखिए बेटा, इस अनुच्छेद में से आपने करना क्या है, पहले आप इस अनुच्छेद को पढ़ेंगे जिसके कि आप मुझे वीडियो बनाकर भेजेंगे। उसके बाद आपका रिटर्न काम देखिए इसमें क्या है। अब ओ मात्रा वाले कोई छह शब्द छांटकर नीचे दिए स्थान पर लिखिए। आपने इसी अनुच्छेद में बेटा, इसी अनुच्छेद में से आपने ओ मात्रा वाले कोई छह शब्द छांटने हैं और उनको नीचे जो आपको स्पेस दी गई है उसमें आपने उनको लिखना है, ठीक है। इसमें काफी मात्राओं के शब्द आए हैं जिसमें कि ओ मात्रा के शब्द भी हैं, तो आपने सिर्फ ओ मात्रा वाले शब्दों को छांटकर यहाँ पर लिखना है। देखिए जैसे कि पहला शब्द देखिए, देखो, देखो। अब देखो इस शब्द में भी आपकी ओ की मात्रा आ गई है, ये देखिए ख को ओ की मात्रा लगी है, तो आप इस शब्द को यहाँ पर लिख सकते हैं। आगे देखिए मोटा, मोटा। अब मोटा शब्द में भी ओ की मात्रा, तो इस शब्द को भी लिख सकते हैं। इस तरह से आपने बेटा इसके ओ मात्रा के शब्द छांटकर उनको नीचे आपने लिखना है। कितने लिखने हैं आपने ये? ये लिखने हैं आपने छह शब्द, ठीक है बेटा। तो इस पेज का आपका काम पता चल गया बेटा। इस लाइनों की आपकी रीडिंग की वीडियो आनी चाहिए मेरे पास और नीचे आपने यहाँ पर इसका फिर उसके बाद रिटर्न काम करना है। अब हम देखते हैं इसका नेक्स्ट पेज। हाँ जी, अब इस पेज में देखिए बेटा, दिए गए वाक्यों को सही चित्रों से मिलाइए और शब्द भी लिखिए। अब यहाँ पे नीचे बेटा आपको कुछ चित्र दिए गए हैं, आपने इन चित्रों को पहचानना भी है, वाक्यों को पढ़ना भी है और फिर आपने उस चित्र को पहचान कर उस चित्र का नाम लिखना है और वाक्य को उस चित्र से मिलाना है, ओके।
हाँ जी तो बेटा इसमें सबसे पहले मैं आपको चित्रों की पहचान करवा रही हूँ। देखिए, पहला चित्र ये क्या है बेटा? ये एक डाकिया। डाकिया कौन होता है? जो हमें चिट्ठियाँ देकर जाता है। ओके तो इसको बोलते हैं डाकिया। अगला चित्र देखिए बेटा, ये है एक मदारी जो कि तमाशा दिखाता है। आपने देखा होगा कई बार अगर आप किसी मेले में गए हो तो वहाँ पर कोई मदारी होता है जो भालू या फिर बंदर का, बंदरिया का तमाशा दिखा रहा होता है, ठीक है? तो जो तमाशा दिखाता है उसको क्या बोलते हैं? मदारी। नेक्स्ट देखिए, ये कौन है बेटा? इसको बोलते हैं धोबी, जो कि कपड़े धोता है। अगला चित्र है बेटा, ये देखिए यहाँ पे ये पौधों को पानी दे रहा है। ये कौन है? जो पौधों की देखभाल करता है, उनकी संभाल करता है, उसको बोलते हैं माली। नेक्स्ट देखिए बेटा, यहाँ पे इस चित्र का आपको नाम दिया गया है, ये है जोकर, जो कि सर्कस में होता है। ये सर्कस में तरह तरह के तमाशे दिखाता है। आगे देखिए बेटा, देखिए जो हमारे जूते ठीक करता है उनको उसको क्या बोलते हैं? उसको बोलते हैं मोची। ओके, अब आपको चित्रों की पहचान हो गई। अब हम वाक्यों को रीड करते हैं। चित्रों की पहचान करने के बाद बेटा आपने खुद से ये सारे वाक्य एक एक करके रीड करने हैं। अभी पहले मैं आपको रीडिंग करवा रही हूँ, देखिए। स ब को सबको, ह सा ता हंसाता। ये बेटा ह के ऊपर जो लगी हुई है इसको बोलते हैं चाँद बिंदु। ये मात्रा अभी हमने की नहीं है, ये भी आपकी नेक्स्ट आएगी, ठीक है। इसको बोलते हैं चाँद बिंदु। हंसाता है, सबको हंसाता है। देखिए कौन है बेटा जो सबको हंसाता है? जोकर, ठीक है। तो यहाँ पर इस वाक्य की इस चित्र के साथ आपको मैचिंग करके दी हुई है, बाकियों की हमने करनी है। आगे देखिए, क प ड़े कपड़े, धोता धोता है, कपड़े धोता है। अब हमने बताना है जो कपड़े धोता है उसको क्या बोलते हैं बेटा? अभी मैंने आपको चित्र की पहचान करवाई थी ना, ये है, इसको बोलते हैं बेटा धोबी। जो हमारे कपड़े धोता है उसको बोलते हैं धोबी। तो आपने यहाँ पर इस चित्र के नीचे इसका नाम लिख देना है आपने, धोबी। देखिए हम धोबी कैसे लिखेंगे, पहले धो, कौन सी साउंड आ रही है बेटा? ध को ओ की मात्रा, तो आप ध डालेंगे, ध को डालेंगे आप ओ की मात्रा, उसके बाद बी, बी कैसे पड़ेगा? ब, ब को बड़ी की मात्रा, धोबी। अब हमने चित्र का नाम लिख लिया है। अब हमने क्या करना है, इसकी करनी है मैचिंग। आप इस वाक्य से अपनी पेंसिल उठाएँगे और इसको धोबी के चित्र के साथ मिला देंगे। देखिए इस तरह से आप इसको यहाँ पर बेटा मैच कर देंगे। ओके, अब हम अगला वाक्य पढ़ते हैं। देखिए जू, अब यहाँ पर बेटा ज को कौन सी मात्रा है? बड़ा ऊ की, तो आप इसकी साउंड निकालेंगे जू ते, त को एक ही मात्रा, जूते बनाता, बनाता है, जूते बनाता है। देखिए जो आदमी जूते बनाता है, जब उनको ठीक करता है उसको क्या बोलते हैं बेटा? मोची। कहाँ पर है चित्र? ये रहा। तो पहले तो हम लिखेंगे इसका नाम मोची। देखिए पहले मो, उसके बाद ची। तो कैसे लिखेंगे? म को ओ की मात्रा और च को ई की मात्रा। ये बन गया मोची। ओके, अब हमने करनी है इसकी मैचिंग। तो अब इस वाक्य से अपनी पेंसिल उठाएँगे और इसको आप इस चित्र के साथ यहाँ पर मैच कर देंगे। ओके बेटा, नेक्स्ट देखेंगे। पेड़, पेड़। अब यहाँ पर देखो प को कौन सी मात्रा थी? ए की मात्रा। पेड़, पेड़। पौ, ये है बेटा प को अ की मात्रा, ये भी मात्रा भी हमने की नहीं है। ओ की मात्रा के बाद नेक्स्ट मात्रा हम यही करेंगे, अ की मात्रा, ठीक है, इसको बोलते हैं अ। तो प के साथ जब अ लग गया, ये बन गया पौ। धो, यहाँ पर देखिए ध को ओ की मात्रा है। पौधों की देख भाल, देखभाल करता है। पेड़ पौधों की देखभाल करता है। जो पेड़ पौधों की देखभाल करता है उसको क्या बोलते हैं बेटा? माली। ये देखिए यहाँ पर हमने किया था माली का चित्र। अब हम लिखेंगे इसका नाम माली। तो कैसे पड़ेगा माली बेटा? पहले देखो म को कौन सी साउंड आ रही है? आ की। आ की साउंड के लिए हम म को लगा देंगे आ की मात्रा। उसके बाद ली, ल को आ रही है यहाँ पर बड़ी ई की मात्रा। बड़ी ई की साउंड आ रही थी तो हमने बड़ी ई की मात्रा लगा दी। ये बन गया माली। अब हमने क्या करना है, इसकी इस चित्र के सॉरी शब्द के साथ हमने मैचिंग करनी है। तो यहाँ से आप इसको उठाएँगे और यहाँ पर लाकर इसको हम मैच कर देंगे। ओके बेटा, नेक्स्ट देखिए। डाक, डाक लाता, लाता है, डाक लाता है। जो डाक लाता है बेटा हमारे लिए उसको क्या बोलते हैं? डाकिया। ओके, तो डाकिया हम देखिए कैसे लिखेंगे। डा, ड को आ की मात्रा, की, यहाँ पर पड़ेगी बेटा क को छोटी की मात्रा, की या, डाकिया। तो ये हो गया डाकिया। अब हमने करनी है इसकी मैचिंग। तो यहाँ से हम अपनी पेंसिल उठाएँगे और इसको इस वाक्य के साथ हम मैच कर देंगे। ओके बेटा, नेक्स्ट देखिए। तमाशा, तमाशा दिखाता है। तमाशा दिखाता है जो उसको क्या बोलते हैं बेटा? मदारी। ये रहा उसका चित्र। अब हम कैसे लिखेंगे? मदारी। तो पहले म, उसके बाद दा, मतलब कि द को आ की साउंड आ रही है। उसके बाद री, र को ई की मात्रा। तो ये बन गया हमारा मदारी। ओके बेटा, तो ये था बेटा आपका पेज नंबर तरतालीस, जिसको अभी हमने कंप्लीट किया। आपने भी बेटा अपनी बुक के ऊपर सुंदर सुंदर काम करना है, अच्छी अच्छी लिखाई करनी है, साफ साफ लिखना है आपने, ठीक है। बट उससे पहले आप क्या करेंगे, उससे पहले आप करेंगे इन तीनों पेजों की अच्छे से रीडिंग। ओके बेटा, आज के लिए इतना ही, धन्यवाद। और आपने अपना ये सारा काम बेटा मुझे व्हाट्सएप के ऊपर सेंड करना है चेकिंग के लिए। बाय बेटा।